नमस्कार दोस्तों बहुत पहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में दोस्तों तुलाराशी वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि 9 जुलाई की सुभ़ आपको भ्यंकर तुफान का सामना करना पड़ सकता है क्योंकि आप अपने जीवन में देखा होगा कि जब से महीना प्र आप तो हो चुका है और समहनने का मौका भी आपको मिल चुका है तो मित्रों ऐसे में आपको बताना चाहेंगे कि 9 जुलाई की सुभ़ तुलाराशी वाले जातकों को भ्यंकर तुफान का सामना करना पड़ सकता है आपको बताएंगे सारी जानकारी विश्तार से वीडियो को आखरी तक देखिएगा उससे पहले वीडियो को लाइक करगे चैनल को सस्क्राइब अवस्य कर लें ताकि रोजाना रासी फल आपको समय से मुल सके और आप आने वाले दिनों को और भी जादा बहतर बना सकें तुमित्रों आपको बताना चाहेंगे कि तुलाराशी वाल कि कुल हो सकता है परंतु इसके साथ-साथ आपके जीवन में कुछ अच्छी वाते भी होंगी आपके भागी का सितारह काफी बुलंद रहेगा जिनके कवज़े से आपके कामों में आपको सफलतावस्य प्राप्त होंगे नोकरी में किये गये प्रियास सार्थक सावित बनाने के बहत्रिन मोके भी प्राप्त हो सकते हैं आपके परिवार वाले आपके घर वाले आपके सहाता कर सकते हैं तथा अब आपके दामपत्य जीवन में प्रेम और बढ़ेगा जो लोग प्रेम जीवन में जी रहे हैं उन लोगों को भी अपने प्रियास से बातों करने क मत्रों तुला राशी वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आपको बेहंकर तुफान का सामना करना पड़ सकता है ऐसे में अचानक से बढ़ता हुआ खर्च भी आपको फ्रेसान कर सकता है बैतर होगा आप अपने खर्चों को थोड़ा सा कंट्रोल करने की अवस्य कोसस करें खर्चों पर आपको लगाम लगाने की विशेस जरूरत रहेंगी और बेवज़ा की आत्राओं पर जाने की वज़़ा से आपके धन खर्च में भी इजाफ़ा हो सकता है इसलिए आपको सावधान सतर को समहल कर रहने की विशेस जरूरत रहेंगे अन्यथा आपको मुसीबतों का आपको समस्याओं का सामना भी करना पड़ सकता है मत्रों आवभाहितों को विवा का परिस्ताव प्राप्तो हो सकता है और विवा के मारग में तुलयरासी वाले दूर कर सकते हैं तथा आप अपने जीवन साथी को जादा से जादा समझने का प्रियास कर सकते हैं भाग का साथ असितारा बुलंद रहेगा जिनसे कुछ काम आपके जरूर पूरे होंगे नौकरी में भी आपको अच्छ नतीजे हासिल होंगे कामकाज के सलसलों में किये गए प्रियाज सफल होंगे आपको उमीद के मुताविक मुनाफवी प्राप्त हो सकते हैं दामपत्य ज सलसलों में आपके मजबुत्ती बढ़ सकते हैं आपको तारीफें अवस्ये प्राप्त हो सकते हैं प्रेम जीवन जीने वालों के लिए यह दिन काफी अच्छा खासा बना रहेगा आपके लवलाइफ में वे जो भी तकलिफें चल रहे थे जो भी समस्याइद चल रहे हैं उ अविवाहितों को विबा का प्रस्ताव प्राप्त हो सकता है विबा के मार्ग में आ रही वाधाएं दूर हो सकती हैं वैवसाइक शेतर में प्रगती होंगी और आर्थिक धनलाव की स्थितिया भी वन सकती हैं आपको अपने कारिशेतर में सफलता हासिल होंगी तथा आपको स परिवार के माहोल को अच्छा बनाए रखनी के अवस्य कोसिस करें, अन्य था परिवार में आपको किसी प्रकार की मदभेत के कारण समस्याएं भी उत्पन न हो सकती हैं, बहतर होगा आप अपने निजी और वहवाईक जीवन को बहतरिन बनाने की अवस्य कोसिस करें, तथा आपको अपने कारीशेतर में अनुकूल प्रिणामों की प्रापती के लिए भी प्रियास अवस्य करने होंगे। जिसमें आपके लिए सुबसावित होंगे, आपके लिए काफी अच्छा सावित होंगे और आपके बहबाईक जीवन में भे आपको काफी अच्छा सुनबरा अवसरों की प्राप्ती हो सकती हैं। और कारिशेतर में आपको सफलता मिलने से आरतिक इस्तितियां आपके मजबूत रहेंगी, धार्मिक और समाधिक कारेंगे आप बढ़ चड़कर हिस्सा ले सकते हैं, बढ़ चड़कर भाग ले सकते हैं, जिनसे समाध में आप अपनी अलग्छे बेलग पहचान बना सकोगे, स कारिशेतर में मदद करने की वज़ा से आपको अपने काम काजुक को अच्छे तरीके से पूरा करने के बहत्तरी नमोके भे प्राप्त हो सकते हैं। आपके सुकसादनों के स्तर में मड़ोतरी होंगी तथा आप अपने आपको बहतर सावित कर सकते हैं जिन लोगों पर भी मातालक्ष्मी की किरपा होती हैं वे बहुती जल्द भागे साली होते हैं बहुती जल्द धर्मान बनने वाले होते हैं तथा आपको बिजनस के बारे मे सोच विचार करने होंगे यसमें आप लोगों के लिए काफ़ी सुब रहेगा आपके आर्थिक इस्तितियों को बदलने में आपके जीवन को काफ़ी अनुरूप बनाने में आपके सहाता कर सकता है और आपके जीवन को अनुरूप बना कर आपके द्यानिक दिंचरिया के साथ साथ आपके जीवन और जिंदगी की रूप रेखा में काफी बड़ा परिवर्तन भे करने वाला है तता मित्रों आपको बताना चाहेंगे कि तुला रासी वाले जातकों को 9 जुलाई की सुभा भेंकर तुफान का सामना भे करना पड़ सकता है तो आपको अपने दैनिक में खुसी का माहूल बना रहेगा तता तुला रासी वाले लोगों पर भगवान बजरंगवली की विशेश्क्रपा बनी रहेंगी जिनके कारण आपको अपने जीवन में खुस्यों की प्राप्ति हो सकती हैं कामकाज में आपका मन लगा रहेगा कामकाज में मन लगने की व अत्पुन वैक्तियों से मुलकात करने के मौके भी फ्राप्त होंगे तता सुबह से ही आप लोगों को कारोबार में भी विर्दी देखने को मिल सकती हैं। आप अपने जीवन में चल रही प्रकार की समस्याओं से दूर कर सकते हैं। कारिशेतर में आप लगातार प्रगति भी हासल कर सकते हैं। जीवन साथी के साथ मदुर समंद स्तापित कर सकते हैं। बिद्यार्तों को उनके परतों गिता परिक्चाओं में सफलता आवस्य फ्राप्त होंगी। आपके लिए आने वाला समय बहुत इस्सु रहेगा। आपके लिए नई खुसियों आ तरक्की को भी लेकर आ रहा हैं। आपके बहबाईक जीवन में लगातार प्यार वड़ सकता हैं। और आपको खुसकवरी के साथ साथ आपके जीवन में बहत्रिन पलों की प्राप्ते भी अवस्य हो सकती हैं। नई गैजट या नई किसी महत्पुन वस्तों के खरिदारी कर सकते हैं। जिनके खरिदारी करने की वज़़े से आपको लाव की प्राप्ती होंगे और आप अपने बहुत तिक जीवन को भी काफी सकरात्म कर सकते हैं। और अपने जीवन में बहत्रिन प्रेनामों के प्राप्ती करते हुए। अपने समाध में अपने एक अलक्षबे अलग पहचान भे आसानी से बना सकते हैं। जो लोग औविवाहित हैं औविवाहितों को विवाह का प्रस्ताव प्राप्त हो सकते हैं। विबाग के मार्ग में आरही वाधाएं दूर हो सकते हैं। आप अपने दिन चरियाग में वैस्त होने के बावजूद आपका स्वास्त काफी अच्छा रहेगा। कफलता को प्राप्त करते हुए अपने सभी कार्यों को अपने नरूप पूरा करने के विशेश कोशिश भी अवस्य कर सकते हैं। दूर रहने के जुरत रहेंगी योकि आखिरकार आपको इन सभी समस्याओं से चुटकारा अवस्य फ्राप्त होंगी। आप अपने दोस्तों और रिष्टिदारों से कौफी जादा मिलाकात कर सकते हैं। और आप अपने इमांदारी से हर एक कारी को सफलता पूरा करते हुए आप अपने प्रिय वैक्तियों के साथ रुमैंटिक समय भी वैतित कर सकते हैं। रुमैंटिक समय और रुमैंटिक साम को वैतित करने से आपका दिन काफी अच्छा वैतित हो सकता है। परतियों किताओं परिक्षाओं में सफलता आपको अवस से हासिल होंगी आपका दिन बहतर बरें इसके लिए कमेंट बॉक्स में जैमा तादी अवस से लिखें आपका दिन सुभ हो मंगलकारी हो जैमा